जिंदगी में जब कभी हार मानने लगोगे तब यह कहानी को एक बार जरूर याद करें। यह कहानी आपको कभी हारने नहीं देगी, आपको हारी हुई बाजी भी जीता देगी। इस कहानी को बड़ी ध्यान से सुनें दोस्तों, यह आपके जीवन को बदल कर रख देगी। दोस्तों, किसी गांव में एक साधु रहा करता था। वो जब भी नाचता था तभी बारिश होती थी, इसलिए गांव के लोगों को जब यह बारिश की जरूरत होती थी तब यह लोग उस साधु के पास जाते और उनसे अनुरोध करते हैं कि वह नाचे, और जब वो हंसने लगते तो बारिश जरूर होती थी। कुछ दिनों बाद चार लड़के शहर से गांव में घूमने आए। जब उन्हें यह बात पता चली कि किसी साधु के नाचने से बारिश होती है तो उन्हें यकीन नहीं हुआ। शहरी पढ़ाई लिखाई के घमंड में उन्होंने गांव वालों को चुनौती दे दी कि हम भी नाचेंगे तो बारिश होगी, और अगर हमारे नाचने से बारिश नहीं हुई तो साधु के नाचने से भी बारिश नहीं होगी। अगले दिन सुबह सुबह गांव वाले उन चारों लड़कों को लेकर साधु की कुटिया के पास पहुंचे। गांव वालों ने साधु को सारी बात बताई तो फिर लड़कों ने नाचना शुरू किया। पहले लड़के देना शुरू किया, आधा घंटा बीत गया। फिर पहला लड़का थक कर बैठ गया पर बादल नहीं दिखे। कुछ देर बाद दूसरे लड़कों ने नाचना शुरू किया और एक घंटे बीतते बीतते वह भी थक कर बैठकर आप बाकी दोनों लड़कों ने भी ऐसा ही किया पर बारिश नहीं हुई। अब साधु की बारी थी, उसने नाचना शुरू किया, एक घंटा बीत गया पर बारिश नहीं हुई। साधु फिर भी नहीं रुका, वह नाचता ही रहा। नाचते नाचते दो घंटे बीत गए पर बारिश नहीं हुई। चार घंटे बीत गए पर बारिश नहीं हुई, लेकिन साधु तो रुकने का नाम ही नहीं ले रहा था। धीरे धीरे शाम ढलने लगी कि तभी बादलों की गड़गड़ाहट सुनाई दी और थोड़ी देर बाद जोरों की बारिश होने लगी। यह देखकर चारों लड़के दंग रह गए और तुरंत सालों से क्षमा मांगी। फिर चारों लड़कों ने साधु से पूछा, बाबा भला ऐसा क्यों कि हमारे नाचने से बारिश नहीं हुई और आपके नाचने से बारिश हो गई? एक साधु ने उत्तर दिया, जब मैं नाचता हूं तो दो बातों का ध्यान रखता हूं। पहली बात तो मैं यह सोचता हूं कि अगर मैं नाचूंगा तो बारिश को होना ही पड़ेगा, और दूसरी यह है कि मैं तब तक नाचूंगा जब तक कि बारिश न हो जाए। तो मैं सफलता पाने वाले में भी यही गुण विद्यमान होता है, वो जिस काम को करते हैं।
उसमें उन्हें सफल होने का पूरा भरोसा होता है और वह तब तक उस काम को करते हैं जब तक कि उसमें सफल ना हो जाएंगे। इसलिए अगर हमें सफलता हासिल करनी है तो उस साधु की तरह ही अपने लक्ष्य को प्राप्त करना होगा। साधु के बातों को सुनकर चारों दोस्तों अपने गलती का एहसास और उन्होंने अपनी गलती का क्षमा साधु से मांगी। इसके बाद वह चार दोस्त अपने घर की ओर चल दिए। दोस्तों, यदि यह कहानी आप सभी जरा सा भी कुछ सीख दी हो तो इस कहानी को लाइक और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करें। धन्यवाद।